24 घंटों में संक्रमित होने के पश्चात 5656 व्यक्ति उपचारित होकर डिस्चार्ज हुए हैं। इस प्रकार कल भी जितने नए संक्रमण आए, उनसे एक हजार दो सौ तिरपन लोग ज़्यादा डिस्चार्ज होकर घर गए। ये ट्रेंड हम पिछले 10 दिन से देख रहे हैं। 18 सितंबर से जो नए केसेस हैं उनसे ज़्यादा लोग डिस्चार्ज हो रहे हैं और इसकी वजह से अब हमारे एक्टिव केसेस की संख्या घट कर के पचपन हजार छः सौ तीन रह गई है। अब तक कुल तीन लाख पच्चीस हजार आठ सौ अट्ठासी संक्रमित व्यक्ति पूर्णतः उपचारित होने के पश्चात डिस्चार्ज किए जा चुके हैं। अब प्रदेश की रिकवरी का प्रतिशत 84.19% हो गया है, चौरासी दशमलव एक नौ प्रतिशत हो गया है। संक्रमित व्यक्तियों में से कुल पाँच हजार पाँच सौ चौरानवे लोगों की अभी तक मृत्यु हुई है। जो पॉजिटिविटी का रेट गिरा है या जो केसेस हमारे कम आ रहे हैं, ये इसके बावजूद आ रहे हैं कि हमारी टेस्टिंग नहीं घटी है। टेस्टिंग जो हम डेढ़ लाख से ऊपर कर रहे थे, वो हम आज भी लगातार हम डेढ़ लाख से ऊपर कर रहे हैं। तो हम एक क्लियर ट्रेंड देख रहे हैं कि केसेस की संख्या घट रही है, लेकिन यही समय सबसे ज़्यादा सावधानी का होता है। जब एक पीक आकर के एक ट्रेंड आता है, जब केसेस गिरने लगते हैं, उसी समय लोगों में एक फॉल्स सिक्योरिटी की भावना आती है। लोगों में एक ये भावना आती है कि ये अब संक्रमण समाप्त होने जा रहा है, और फिर जैसे ही लोग लापरवाही करते हैं वैसे ही फिर से संक्रमण बढ़ना शुरू होता है और एक सेकेंड वेव आता है। इसलिए इस समय प्रदेश में सभी लोगों को बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता है और जो भी संक्रमण से बचने के तरीके हैं उनको अपनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कल प्रदेश में एक लाख संतावन हजार सात सौ दस सैंपल्स की जांच हुई और अब तक कुल मिलाकर के छियानवे लाख पच्चीस हजार छिहत्तर सैंपल्स की जांच प्रदेश में की जा चुकी है। जो कुल हमारे एक्टिव इन्फेक्शन के केसेस हैं पचपन हजार छह सौ तीन, इनमें से सत्ताईस हजार आठ सौ छब्बीस इस समय होम आइसोलेशन में है। दो हजार नौ सौ अट्ठाईस लोग पिछले 24 घंटे में होम आइसोलेशन में भेजे गए हैं, उन्होंने इस विकल्प को चुना है।
और अब तक कुल दो लाख पाँच हजार आठ सौ छियालीस लोग संक्रमण के पश्चात होम आइसोलेशन का विकल्प चुन चुके हैं और इनमें से एक लाख अठहत्तर हजार बीस व्यक्ति उपचारित भी हो चुके, इन्होंने अपने होम आइसोलेशन की अवधि समाप्त कर ली है।